हेलो क्लास, आज जो प्रॉब्लम दी गई वो दी गई है टू की पावर एक्स इक्वल टू थ्री की पावर एक्स प्लस थ्री। हमें फाइंड करना है एक्स की वैल्यू कितनी होगी। तो देखते कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको हम तोड़ लेंगे थ्री की पावर एक्स प्लस थ्री को। तो चूंकि हमें पता है कि अगर ए की पावर एम प्लस एन लिखा है तो हम उसे लिख सकते हैं ए की पावर एम मल्टीप्लाई ए की पावर एन। तो हम इसको भी इसी में फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। तो हमारा क्या आएगा, थ्री की पावर एक्स मल्टीप्लाई थ्री की पावर थ्री, यहाँ क्या आ जाएगा टू की पावर एक्स, ठीक ना। अब देखिए यहाँ थ्री की पावर एक्स, यहाँ टू की पावर एक्स है, तो एक्स वाले को हम एक तरफ कर लेंगे। हमारा क्या आएगा टू की पावर एक्स अपॉन में थ्री की power x equal to three की पावर थ्री। अब चूंकि हमें पता है ए की पावर अगर एम लिखा है और बी की पावर बी क्या लिखा है, एम लिखा है, तो हम उसे लिख सकते हैं ए अपॉन बी की होल की पावर एम। तो हम यहाँ पे उस चीज़ को कन्वर्ट करेंगे तो हमारा क्या आएगा टू अपॉन थ्री की होल की power x equal to three की पावर थ्री। अब हम बोथ साइड लेंगे लॉग, तो लॉग लेंगे तो क्या आएगा लॉग टू अपॉन थ्री की होल की power x equal to log three की पावर थ्री, ठीक ना। अब चूंकि हमें पता है कि लॉग अगर एम की पावर एन लिखा है तो हम उसे लिख सकते हैं एन लॉग एम लिख सकते हैं, मतलब ये एन आगे आ जाएगा। इसी तरह यहाँ पर देखिए लॉग एम की पावर एक्स, मतलब यहाँ एक्स है पावर में, तो ये यहाँ आ जाएगा और यहाँ पर थ्री यहाँ आगे आ जाएगा। तो क्या बन जाएगा x log two upon three equal to three log three, ये हमारा फॉर्म बन जाएगा। अब ये देखा जाए तो एक्स के साथ ये मल्टीप्लाई में, तो उधर जाए तो क्या हो जाएगा डिवाइड में, तो क्या आएगा x equal to three log three upon में लॉग टू अपॉन थ्री। अब देखिए टू अपॉन थ्री लिखा है तो हम चूंकि फॉर्मूला जानते हैं लॉग एम अपॉन एन का, जो कि होता है log m minus log n, और इस फॉर्मूले का यूज़ हम यहाँ पे करेंगे, ठीक ना। तो हमारा क्या बन जाएगा थ्री लॉग थ्री अपॉन में log two minus log three, और यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा एक्स की वैल्यू। तो आज की क्लास के लिए धन्यवाद।